Hello everyone, welcome to my channel JK Tutorial. हम कर रहे हैं Class 3rd के मैथ्स का चैप्टर 10 मैट्रिक मेजर्स, जिसमें हमने लास्ट टाइम डिस्कस की थी इसकी एक्सरसाइज 10.4। आज हम डिस्कस करने वाले हैं इसकी एक्सरसाइज 10.5। लेकिन उससे पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, वो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले हम एक बेसिक चीज़ें जो हैं उसको सीख लेते हैं। आपको इन चीज़ों का नॉलेज होना चाहिए, इन यूनिट्स के बारे में पता होना चाहिए। जैसे कि 1 किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, 1000 मीटर्स होते हैं। 1 मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, 100 सेंटीमीटर होते हैं। और 1 सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, 10 मिलीमीटर होते हैं। तो ये आपके जो लेंथ में अगर देखा जाए तो सबसे छोटा यूनिट कौन सा है आपका, मिलीमीटर का, और सबसे बड़ा यूनिट आपका कौन सा है, किलोमीटर का। याद रखिएगा लेंथ में सबसे छोटा यूनिट जो है मिलीमीटर का होता है और सबसे बड़ा यूनिट जो होता है किलोमीटर का होता है। उसी तरह वेट के केस में देखिए, वेट हम मेजर करते हैं किलोग्राम में और ग्राम में। तो 1 किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, 1000 ग्राम होते हैं। और कैपेसिटी जो हम जैसे मिल्क को मेजर करते हैं, जूस को मेजर करते हैं लीटर के केस में, तो 1 लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं, 1000 मिलीलीटर्स होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज। यहाँ पे देखिए सबसे पहला क्वेश्चन जो आपको दिया गया है एक्सरसाइज 10.5 में, how many glasses of 200 M L, कितने ग्लासेस जो हैं 200 एम एल के वो चाहिए, रिक्वायर्ड 200 एम एल जूस वाले ग्लासेस चाहिए जिसमें 200 एम एल तक आता हो, ठीक है, 200 एम एल का यूज़ जो है आता हो, तो उसमें कितने ग्लासेस चाहिए हमें, नंबर ऑफ ग्लासेस चाहिए। एक ग्लास में 200 एम एल यूज़ आता है, याद रखिएगा। लेकिन उसमें करना क्या है हमें, fill a jug of capacity 1 litre, जिनमें 1 लीटर जो जूस है वो फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिए जूस है कितना आपके पास, 1 लीटर, 1 लीटर मीन्स 1000 मिलीलीटर, अभी भी मैंने आपको बताया। और उसमें जो ग्लास है, ग्लास में जूस कितना आ रहा है, 200 मिलीलीटर। तो जो जितना जूस है जग के अंदर उसे डिवाइड कर दीजिए, जो जूस है किसके अंदर, ग्लास के अंदर, तो आपके पास नंबर ऑफ ग्लासेस आ जाएँगे। कैसे आएँगे, ये देखिए यहाँ पे दो ज़ीरो दो ज़ीरो कैंसिल, टू फाइव ज़ा टेन, तो मीन्स आपके नंबर ऑफ ग्लासेस कितने हो गए, 5। तो आप ऐसे भी गैस लगा सकते हैं, 1000 मिलीलीटर है ना, तो 200 को 5 बार ऐड करेंगे, 200 प्लस 200 400, 400 प्लस 200 600, 600 प्लस 200 800, 800 प्लस 200 1000 मिलीलीटर हो जाएगा। तो ये आपका आ जाएगा। कितनी बार हमने ऐड किया 200 को, 5 टाइम। आप ये वाला लॉजिक भी इस पर लगा सकते हैं, लेकिन सिंपल यही रहेगा। 1 लीटर में 1000 मिलीलीटर होते हैं तो डिवाइड कर दीजिए उसे जो ग्लास में कितनी कैपेसिटी है उसके साथ, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 2 है, आपने टिक करनी है अप्रोप्रिएट कैपेसिटी जो है इन आइटम्स में कितनी आ सकती है। जैसे कि स्पून की बात है, ठीक है, तो स्पून में आपने कई बार मेडिसिन भी खाते हो, डॉक्टर ने बोला होता है 5 एम एल 10 एम एल तक की मेडिसिन लेनी होती है। तो यहाँ पे देखिए ये बोला 100 एम एल या 10 एम एल, 100 एम एल तो बहुत ज़्यादा हो गया, स्पून में कितना आ सकता है आपका, 10 एम एल।
अब ये दूसरा जूस, जूस कितना हो सकता है? टेन एम एल तो बहुत छोटा, टेन एम एल तो स्पून में आ रहा है, तो मीन्स जूस बॉक्स में कितनी क्वांटिटी होगी इसकी कैपेसिटी? हंड्रेड एम एल। अब ये आ गई बकेट, बाल्टी। बाल्टी में कितना आ सकता है? बाल्टी आपकी पाँच लीटर की होती है, दस लीटर की, ये तो बहुत बड़ी बकेट दिख रही है, तो दो लीटर तो हो नहीं सकता इसमें, तो इसलिए इसमें कितना होगा? Twenty litre. ये बाउल है, ठीक है, बाउल में लीटर में तो आएगा नहीं वाटर, जो भी हो आप डालोगे वो इसलिए लीटर वाला कैंसिल होगा। आपका इसमें कितना होगा कैपेसिटी इसकी? Two hundred millilitre. Next आपकी फिगर है इंजेक्शन की। अब इंजेक्शन में लीटर में तो हम मेडिसिन को भरते नहीं है, तो कितना होगा? फिफ्टीन मिलीलीटर। उसी तरह कप है चाय का, कप आप चाय क्या आप लीटर्स में पीते हो? नहीं ना, तो यहाँ पे आपका क्या आएगा? हंड्रेड मिलीलीटर। मीन्स कप के अंदर कैपेसिटी कितनी है? हंड्रेड मिलीलीटर की। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है, यहाँ पे भी आपने अप्रोप्रिएट यूनिट लगाने हैं मिलीलीटर में या लीटर में, जैसे कि मैंगो शेक इन ए जग। अब आपको पैकेट में नहीं बोला है, मैंगो शेक किसमें है? जग में है, ठीक है, तो वो लीटर में भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे देखिए वन या टू थ्री लीटर नहीं बोला, यहाँ पे नाइन हंड्रेड है, तो नाइन हंड्रेड लीटर नहीं हो सकता ना, यहाँ पे आपका आएगा नाइन हंड्रेड मिली लीटर, ठीक है। टी इन ए कप, चाय के कप में चाय जो होगी वो लीटर में तो होती नहीं है, यहाँ पे भी आपका क्या आएगा? Millilitre. Petrol in a car tank, car tank में आप कार में जब पेट्रोल डलवाते हैं तो वो लीटर में ही डलवाते हैं, मिली लीटर में नहीं डलवाते। यहाँ पे लिखा है एट, तो एट के साथ क्या आएगा? Litre. Water in a tanker, पानी का जो टैंकर होता है वो तो बहुत बड़ा होता है, उसमें मिली लीटर में तो नहीं आता, उसमें लीटर में आता है, तो फाइव थाउजेंड यहाँ पे क्या आएगा? लीटर। नेक्स्ट आपका ई पार्ट में है आई ड्रॉप कितनी होती हैं बॉटल में, आई ड्रॉप जो होती है उसकी कैपेसिटी कितनी, टेन दी है ना यहाँ पे, तो ये किस में आएगा? मिली लीटर में आएगा। ग्रेप्स का जूस एक बॉटल के अंदर लीटर में तो होगा नहीं, वो भी किसमें आएगा? मिलीलीटर में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, यहाँ पे फिल इन दी ब्लैंक्स दी गई हैं कि वन लीटर में कितने टाइम फाइव हंड्रेड एम एल होगा। मीन्स आपने ये देखना है फाइव हंड्रेड एम एल को किसके साथ मल्टीप्लाई करो तो आपका वन लीटर आता। तो मैंने अभी भी आपको बताया था स्टार्टिंग में कि वन लीटर में होते हैं थाउजेंड मिलीलीटर, तो फाइव हंड्रेड को किसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो थाउजेंड आता है, वो आप टू के साथ करोगे। अब टू फिफ्टी को किसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो वन लीटर आता है, टू फिफ्टी को आप किसके साथ मल्टीप्लाई करो तो वन फिफ्टी आता है, दैट इज़ फोर, फोर के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो आपका थाउजेंड आ जाएगा, यहाँ पे आ गया फोर। अब वन लीटर में हंड्रेड एम एल बताना है, हंड्रेड को आप किससे मल्टीप्लाई करोगे तो थाउजेंड आएगा, नेचुरली टेन से, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा टेन। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर भी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, रीति मेड मिक्स जूस। रीति क्या कर रही है? मिक्स जूस बना रही है अलग अलग इंग्रेडिएंट यूज़ करके। उसने two fifty M L orange juice लिया, hundred M L mango juice लिया, fifty M L mineral water लिया, ten M L lemon juice लिया। आपने बताना है टोटल क्वांटिटी कितनी होगी जूस की जो बनेगा, तो ठीक है, तो उस टोटल कितना बनेगा। अब देखिए ऑरेंज जूस कितना था, टू फिफ्टी प्लस आपके जू, आपका हंड्रेड एम एल क्या था? Mango juice plus fifty M L क्या था? मिनरल वाटर प्लस लास्ट में उसने ऐड किया ten M L lemon juice. देखिए two fifty plus hundred, three fifty three fifty plus fifty, four hundred four hundred plus ten कितना हो गया आपका? Four hundred ten M L. इस तरह से आपने सॉल्व करना है, इन सभी क्वांटिटी को ऐड करना है, लास्ट में जो आएगा वही आपका फाइनल आंसर होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कैपेसिटी एक स्मॉल मग की है टू हंड्रेड मिलीलीटर, मीन्स एक छोटा सा मग है उसमें कितना पानी आ सकता है या कुछ भी डाल सकते हो दो सौ मिलीलीटर तक। और एक स्मॉल छोटी सी बकेट है उसकी कैपेसिटी कितनी है, उसमें फोर टाइम मग का आता है। मीन्स अगर मग में टू हंड्रेड आता है तो इसका फोर टाइम कितना हो गया, फोर टू ज़ा एट और साथ में दो ज़ीरो आ गया आपके। तो वही पूछा कैपेसिटी कितनी होगी बकेट की, फोर टाइम है ना मग का, तो फोर को हमने जब टू हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई किया तो ये आपका आ गया एट हंड्रेड और साथ में यूनिट थे मिलीलीटर। ठीक है, तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यहाँ पे आपको दिखाया गया कि महक क्या करती है, एक बॉटल है वन फिफ्टी एम एल की, उसने पूरी भरी लेकिन उसकी बेबी ने कुछ मिल्क को गिरा दिया, हाफ मिल्क, वन फिफ्टी टोटल था, याद रखिए टोटल कितना था वन फिफ्टी, उसमें से हाफ गिरा दिया, वन फिफ्टी का हाफ कीजिए, डिवाइड कीजिए टू से, जब आप वन फिफ्टी को टू से डिवाइड करेंगे ये आपका आ जाएगा सेवेंटी फाइव। अब क्वेश्चन आपको पूछा है कितनी क्वांटिटी जो है बेबी ने स्पिल कर दी, कितना दूध खराब कर दिया, आधा दूध खराब किया, आधा मीन सेवेंटी फाइव एम एल। ठीक है, और पूछा है कितना दूध बच गया, आधा खराब हो गया तो आधा ही बच गया ना, तो सेवेंटी फाइव एम एल ही बच गया। ठीक है, क्योंकि टोटल कितना है सेवेंटी फाइव प्लस सेवेंटी फाइव आपका कितना हो गया वन फिफ्टी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एट है, इसमें बोला गया है कि टू लीटर की मिल्क बॉटल है, ये देखिए आपको दिखाई गई है, इससे टू लीटर कैपेसिटी है इसकी, इससे क्या भरनी है, फोर बॉटल भरनी है छोटी छोटी। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा गया है छोटी बॉटल की कैपेसिटी कितनी होगी, ये चार बॉटल्स भरनी है ना, मिल्क की बॉटल कितने की है, टू लीटर की। अब टू लीटर में देखिए कितने मिलीमीटर हुए, वन लीटर में टू थाउजेंड होते हैं ना, तो टू लीटर में कितने हो गए, टू इंटू थाउजेंड, तो ये आपका आ गया टू थाउजेंड मिलीलीटर। ठीक है, ये मिलीलीटर में आ रहा है आपका। अब कितनी बॉटल फिल करनी है, फोर, तो फोर के साथ डिवाइड कीजिए, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर ज़ीरो ज़ा zero, four zero zero five hundred. तो मीन्स हर एक बॉटल कितने कितने की है, ये भी फाइव हंड्रेड एम एल की है, ये भी फाइव हंड्रेड एम एल की, ये भी फाइव हंड्रेड एम एल की, ये भी फाइव हंड्रेड, क्योंकि सभी की कैपेसिटी सेम है, ये एक जैसी बॉटल है ना, सभी की कैपेसिटी क्या है, सेम है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे फाइव हंड्रेड एम एल कैपेसिटी होगी हर एक बॉटल की। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर नाइन है, आपको फिलिंग द ब्लैंक्स देने हैं, करेक्ट ऑप्शन चूज करने हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बोला है डिस्टेंस जो है दो हाउसेस के बीच में, वो भी पड़ोस आसपास रहते हैं, तो कितनी होगी? इज़ टेन, वो टेन क्या होगी? टेन लीटर होगी, टेन ग्राम होगी, टेन मीटर होगी। सबसे पहले बता दें लीटर आता है जब हमारी कोई लिक्विड चीज़ हो तब मेज़र करते हैं, यहाँ पे तो डिस्टेंस मेज़र कर रहे हैं। ग्राम हम करते हैं जब कोई कोई राशन वगैरह लेते हैं, जैसे ग्राम में मेज़र होता है, केजी में मेज़र होता है, छोटी छोटी स्मॉल चीज़ें, डिस्टेंस तो मेज़र करने में यूज़ नहीं होता, तो यहाँ पे आपका क्या आंसर आएगा? मीटर। नेक्स्ट आपका बताया है राज ने क्या खरीदे? Three dash onion from a veg, सब्जी वाले से राज ने तीन डैश ओनियन खरीदे। कितने? जब आप ओनियंस लेते हो किसमें लेते हो आप? ग्राम में लेते हो कि केजी में लेते हो कि मिलीमीटर? मिलीमीटर तो आपके डिस्टेंस का आ गया, वेट में तो ये आया नहीं, वेट में कौन आता है? ग्राम और केजी। थ्री ग्राम ऑनियंस तो होंगे नहीं, एक ऑनियन भी थ्री ग्राम का नहीं होता, तो मीन्स क्या आएगा आपका? केजी। नेक्स्ट आपका है सी पार्ट, एक म्यूनसिपलिटी वाटर टैंक है, वो सप्लाई करता है seven thousand dash of water every day colony को। अब कॉलोनी को कितने सारी फैमिलीज़ को दे रहा होगा, ग्राम में तो आएगा नहीं क्योंकि ये वेट का यूनिट है, मिलीलीटर बहुत कम यूनिट है, तो इसलिए क्या आएगा आपका? लीटर आएगा। नेक्स्ट आपका है डी पार्ट कि टीचर ने कहा बच्चों से कहा कि ड्रा कीजिए एक लाइन जिसकी लेंथ है सेवन डैश, यूनिट नहीं बताए हैं, यूनिट आपने बताने हैं, नोटबुक में ड्रा करनी है। अब आप मुझे बताओ जब आप लाइन सेगमेंट ड्रा करते हो, आप स्केल का यूज़ करते हो ना, तो स्केल में क्या क्या यूनिट होते हैं स्केल पे? वो होते हैं सेंटीमीटर, तो इसका आंसर आएगा सेंटीमीटर, ना कि मीटर ना ही किलोमीटर। वैसे भी नोटबुक पे ड्रा करनी है, वहाँ पे छोटे स्केल से ही होता है, वो आपका सेंटीमीटर में ही होगा, ना ही मीटर में हो सकता है ना ही किलोमीटर में हो सकता है। नेक्स्ट आपका ई पार्ट है, हरलीन ने खरीदा ट्वेंटी डैश ऑफ क्लॉथ, कपड़ा। जब आप कपड़ा खरीदते हो, पता है मम्मा से पूछ सकते हैं आप कपड़ा खरीदते हो कि किसमें खरीदते हो, यूनिट क्या होते हैं, कभी कभी बोलते हो ना टू मीटर दे दो, थ्री मीटर दे दो, तो जब भी क्लॉथ खरीदना होता है तो उसके एक यूनिट क्या होते हैं मेजर करने के? मीटर। नेक्स्ट आपका एफ पार्ट है, चेतना ने क्या किया, एक मिनरल वाटर बॉटल ली है, वो कैपेसिटी उसकी कितनी है? टू। अब टू क्या है? मिलीलीटर, मिलीलीटर तो दो बूंदों के बराबर हो जाएगा, फिर आपका क्या हो जाएगा वो लीटर में आएगा, दो लीटर की बॉटल खरीदी है। तो इसके साथ ही आपकी जो एक्सरसाइज थी टेन पॉइंट फाइव वो कंप्लीट होती है। I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो जो है वो टाइम टाइम मिलते रहें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.